प्रे यही करो कि INDIA वाकई में सेकुलर तभी बनेगा जब Bharat में Hindu मेजॉरिटी रहेगी, जब Bharat हिंदुओं का रहेगा, जब Bharat Hindu rashtra रहेगा।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पीयूष, आप देखते हो THE QuestionHour Bharat। अभी मोहन भागवत जी ने akhand bharat की परिकल्पना बताई कि 20 से 25 साल में हम अचीव कर सकते हैं और गति तेज रही, एफर्ट्स हमारे तेज रहे तो हम उसको आधी यानी कि 10-15 साल में भी अचीव कर लेंगे। बहुत कॉन्फिडेंस था उनकी बातों में, मैं भी अब उनसे सहमत हूँ। मैंने इसके ऊपर पूरी एक वीडियो बनाई है, आप उसको देख सकते हैं, Link डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो चैनल पे जाइए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो की लिस्ट आएगी उसमें आप देख सकते हैं। तो akhand bharat वाले कॉन्सेप्ट पे तो बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों को akhand bharat और hindu rashtra में कन्फ्यूजन है। कुछ लोगों को akhand bharat और hindu rashtra एक जैसा लगता है। कुछ लोगों में ये भ्रम है कि akhand bharat और hindu rashtra इस हद तक सेम है कि वहाँ तो मुसलमानों की जगह ही नहीं है। ये डेफिनेशन तो बहुत कॉमन है उनके लिए कि वहाँ माइनॉरिटी, माइनॉरिटी का मतलब आज की डेट में सिर्फ मुसलमान बन के रह गया, क्योंकि दुनिया में ऐसा कहीं नहीं देखा गया है कि माइनॉरिटी का मतलब सिर्फ एक कम्युनिटी को डेफिनेशन दे दी जाए, बाकी सब तो भाड़ में जाए। लेकिन खैर, Bharat ही एक ऐसा देश है जहाँ पे माइनॉरिटी के नाम पे अगर किसी को कोई तकलीफ होती है तो सिर्फ मुसलमान को होती है। तो उनको ही डर भी लगता है, उनको ही चिंता भी होती है। तो उन्हीं को आज क्लैरिफाई करने आया हूँ, मुसलमानों को नहीं, इस टर्म को क्लैरिफाई करने आया हूँ कि अलग-अलग है और क्या मतलब है। akhand bharat मतलब यूनाइटेड INDIA, Bharat के वो हिस्से जो Bharat से कभी अलग हो चुके थे, अब उनको जोड़ने का वक्त आ गया है। जब वो जुड़ जाएंगे और एक यूनिटी बना लेंगे, बिना वीज़ा, बिना बाउंड्री, सेम करेंसी, सारे लोग कहीं भी आ जा रह सकते हैं, एक बड़ी इकोनॉमी, एक सुप्रीम लीडर, नीचे सब लीडर्स, मतलब कुछ ऐसा जो भी फ्रेमवर्क होगा वो आगे डिसाइड हो सकता है, लेकिन वो ग्लोबल पावर की तरफ हम बढ़ सकते हैं। वो है akhand bharat. ठीक है, यहाँ पे कोई भेदभाव की बात हो ही नहीं रही, यहाँ तो सबको एक करने की बात हो रही है। ये akhand bharat, ये क्लियर हो जाना चाहिए। hindu rashtra की बात करते हैं। hindu rashtra में बहुत कन्फ्यूजन है लोगों को। लोगों को लगता है hindu rashtra मतलब इक्वल टू या इक्विवेलेंट टू इस्लामिक स्टेट। तो जिनका डर है उनका सबसे पहला डर तो यही है कि क्योंकि हमने देखा है कि इस्लामिक स्टेट कैसा होता है और इस्लामिक स्टेट में नॉन इस्लामिक लोगों की क्या हालत करते हैं हम जब हम अचीव कर लेते हैं इस्लामिक स्टेट, तो वैसा ही हमारे साथ भी होगा। मतलब चोर की दाढ़ी में तिनका, अगले को सारे वैसे ही दिखाई देते हैं कि हम ऐसे हैं तो सब वैसे होंगे। तो यहाँ पे बहुत बड़ा डिफरेंस है। थोड़ा डिटेल में और क्लियर करें तो जब पाकिस्तान और Bharat अलग-अलग हुए आज़ादी के बाद, तो बाई प्रोडक्ट ये hindu rashtra है, बाई प्रोडक्ट है। फॉर एग्जांपल, अगर एक गोल से केक को आप आधा आधा काटेंगे या कितना भी काटेंगे, ठीक है, किसी बेसिस पे काटेंगे, कि जैसे बच्चा गया मांगने कि मम्मी मुझे थोड़ा सा केक खाना है, तो मम्मी ने कहा मैं थोड़ा सा ही दूंगी, ज़्यादा नहीं दूंगी, और जो थोड़ा सा दे दिया तो उसका हो गया, और जो नहीं दिया वो ऑटोमेटिकली उसको नहीं मिलना था। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि या तो आपका ये होगा या तो आपका वो नहीं होगा, या तो पार्टीशन होगा रिलीजियस बेसिस पे तो बनेगा इस्लामिक स्टेट और ये बनेगा हिंदू राष्ट्र, ये बाय डेफिनेशन है। और कॉन्स्टिट्यूशन की भी बिगिनिंग में और बहुत समय तक ही चला कि वहाँ पे सेकुलर स्टेट नहीं लिखा गया था, किन्हीं कारणों से नहीं लिखा गया था, सेकुलर और सोशलिस्ट डेमोक्रेसी नहीं लिखा गया था। कोई कारण था ना, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर लिख देते, लिखवा देते इंसिस्ट। इस पे डिबेट चली और ये नहीं लिखा गया किन्हीं कारणों से, तो बाद में क्यों लिखा गया, समझ में आ रहा? तो बाई बर्थ Bharat हिंदू राष्ट्र है। फ़ायदे नुकसान क्या है हिंदू राष्ट्र के, जिन लोगों को डर लग रहा है मुसलमानों को? पहली बात, आप एक कंफ्यूजन जो है आपके दिमाग में, इसको क्लियर कर लीजिए कि हिंदू राष्ट्र और इस्लामिक स्टेट में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हिंदू राष्ट्र, अगर आप scriptures, books by the book जाएंगे तो डेफिनेशन के हिसाब से भारत की धरती पर पैदा हुआ हर एक व्यक्ति हिंदू है और वो इस भारत का बच्चा है, ठीक है, सन ऑफ the soil. Bharat का कल्चर ये कहता है, कल्चर से चलते हम लोग बुक में इंस्ट्रक्शंस नहीं दिए हैं हमारे, कुछ डेफिनेशंस हैं, कुछ सलाहें हैं, कुछ चीज़ों पर क्लैरिफिकेशंस हैं, क्वेश्चंस के डाउट क्लियर किए गए। हमारे यहाँ डूज एंड डोंट्स नहीं है, तो ये मत डरो कि हम किसी डूज एंड डोंट्स पे चलते हैं, हिंदू राष्ट्र बनते ही मुसलमानों की बुचरी शुरू हो जाएगी और वो ख़त्म हो जाएंगे या पानी में फेंक दिया जाएगा। ये सब भ्रम फैलाया गया है। मैं ये डाउट क्लियर करना चाहता हूँ। भारत जो कल्चर है इस्लाम के आने से पहले, पूरी इस्लाम पूरी दुनिया में आने से पहले, और इस्लाम जब मोहम्मद कासिम के साथ भारत में आया उस वक्त से पहले या उस वक्त के बाद कभी भी आज तक और समय के अंत तक, भारत का कल्चर ये कहता है कि ज़मीन पे पड़े हुए पत्थर से लेके जल, पेड़, वायु, मतलब हवा, सूरज, मतलब एक एक चीज़ की अपनी रिस्पेक्ट है, अपनी इम्पोर्टेंस है और हम उसको प्रिजर्व करेंगे, हम उसको साथ लेके चलेंगे। तो हमारे यहाँ डिफरेंस नहीं है, हमारे यहाँ ही टर्म है वसुधैव कुटुंबकम, पूरी दुनिया को हम घर मान के चलते हैं, अपनापन है। तो हम ऐसा करेंगे ये सोचने वाली बात नहीं है, हमें हमको सीख ही नहीं दी गई है, इससे निश्चिंत रहो। तो हिंदू राष्ट्र बनने का ये मतलब नहीं है कि कुछ सेट ऑफ रूल्स होंगे जो हिंदुओं ने निर्धारित किए हैं और उसको नॉन हिंदू द्वारा फॉलो करना कंपलसरी है, तो ऐसा कुछ नहीं है। Uniform civil code, NRC, CAA, ये चीज़ें तो बट ऑब्वियस सी बात है अभी से आने वाली हैं। यूनिफॉर्मिटी देश में होनी ही चाहिए, वरना कैसा सेकुलर स्टेट। अगर किसी का डाउट क्लियर हुआ हो बहुत अच्छी बात है, कमेंट कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। किसी को अभी भी किसी पॉइंट पे कन्फ्यूजन हो कमेंट करना, रिप्लाई करूंगा, बात करेंगे। किसी को वन टू वन बात करनी हो, इंस्टाग्राम प्रोफाइल दी हुई है, आप इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक कहीं भी फॉलो करके बात कर सकते हैं, फॉलो ज़रूर कर लेना। किसी भी तरह कंट्रीब्यूशन करना हो, डिस्क्रिप्शन में चीज़ें दी हुई हैं, आपने ये देख लिया दो तीन बार, कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, सारा डर आपका एक तरफ, डर दूर करने की काफ़ी कोशिश की मैंने, सब करते आए हैं, कुछ खास फ़ायदा नहीं हुआ है, लेकिन सारी चीज़ें, कन्फ्यूजन, कॉन्फ्लिक्ट, डर एक तरफ, मत एक तरफ है मेरा कि Bharat Akhand Bharat तो बनेगा ही बनेगा, मतलब सारी उसके लिए जो वीडियो बनाई उसको डिटेल में देख लेना। और अगर आपको लगे कि मैं राइट विंगर हूँ, मोदी भक्त हूँ, तो ध्रुव राठी की वीडियो देख लेना। उसकी और मेरे कॉन्सेप्ट के हिसाब से भी Akhand Bharat तो बनना तय है। हिंदू राष्ट्र की जो बात हो रही है वो अगर बन जाएगा तो सबसे ज़्यादा किसी के फेवर में होगा, तो वो उन लोगों के ही फेवर में होगा जिनको लगता है कि हमारे साथ भेदभाव हो रहा है, हमें ख़त्म करने की बात हो रही है, हमें मार दिया जाएगा क्योंकि हम माइनॉरिटी हैं, क्योंकि हम हिंदू नहीं हैं, वगैरह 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 वगैरह। प्रे यही करो कि INDIA वाकई में सेकुलर तभी बनेगा जब Bharat में हिंदू मेजॉरिटी रहेगी, जब Bharat हिंदुओं का रहेगा, जब Bharat hindu rashtra रहेगा, सेकुलरिज्म भी बरकरार रहेगा, तब जाके सब सेफ भी रहेंगे, तब जाके Bharat ग्लोबल पावर भी बन पाएगा, विश्व गुरु भी बन पाएगा। तो जो Bharat का भला चाहते हैं उनको Akhand Bharat और hindu rashtra से परेशानी नहीं होनी चाहिए। बाकी किसी मुद्दे पे कॉन्फ्लिक्ट है तो कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।